Delhi में एक नई Contract Basis की Recruitment आई है। Walk in Interview के बेसिस पे आपका यहाँ सिलेक्शन होना है और काफ़ी सारी अलग अलग वैकेंसियां हैं अलग अलग क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग। तो ठीक है, इस Recruitment से जुड़ी हुई सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराई जाएगी। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से जरूर देखें और लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। डिटेल्ड नोटिफिकेशन 1 September को जारी किया गया था, उसके बाद कल की डेट में एक और कोरिजेंडम जारी करके कुछ वैकेंसियों की संख्या बढ़ा दी गई है। तो ठीक है, दोनों देखेंगे हम, डिटेल्ड नोटिफिकेशन और उसके बाद जो कोरिजेंडम जारी किया गया है वो भी। सबसे पहले ये डिटेल्ड नोटिफिकेशन है, इसमें आप वैकेंसी की डिटेल देख सकते हैं जो कि जारी किया गया है ICMR NIMR की तरफ से, National Institute of Malaria Research की तरफ से ये जारी किया गया है। Walk in Interview के बेसिस पे आपका यहाँ सिलेक्शन होना है और आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा ICMR NIMR sector 8 Dwarka, यहाँ इंटरव्यू कंडक्ट होगा और डेट एंड टाइमिंग दे दी गई है नीचे, वो भी हम देख लेंगे। सबसे पहले वैकेंसी है Junior Research Fellow, तीन वैकेंसी है, इकतीस हजार रुपये प्लस एच आर ए आपको इसमें मिल जाएगा। अपर एज लिमिट है तीस साल, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपके पास होनी चाहिए लाइफ साइंसेज में और post graduate degree in professional related with biotechnology course with C S I R U G C NET qualification. इसके बाद अगली वैकेंसी है रिसर्च एसोसिएट की, एक पोस्ट है, सैंतालीस हजार प्लस एच आर ए आपको मिल जाएगा। अपर एज लिमिट है चालीस साल मेल के लिए और बयालीस साल फीमेल कैंडिडेट्स के लिए। एसेंशियल क्वालिफिकेशन है PhD degree in life sciences. उसके बाद MTS की एक वैकेंसी है, पंद्रह हजार आठ सौ सैलरी, पच्चीस हजार upper age limit. Upper age limit में आपको कैटेगरी वाइज छूट भी मिल जाएगी। हाई स्कूल टेंथ अगर आपने कर रखी है तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद प्रोजेक्ट साइंटिस्ट बी एक वैकेंसी है, बावन हजार दो सौ नब्बे plus H R A, upper age limit पैंतीस साल है, फर्स्ट क्लास मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए लाइफ साइंसेज में। लैब टेक्नीशियन दो वैकेंसियां हैं, सत्रह हजार पाँच सौ बीस आपको सैलरी मिलेगी। ट्वेल्थ आपने कर रखी है और उसी के साथ साथ दो साल का डिप्लोमा कर रखा है मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन का, तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। अपर एज लिमिट तीस साल है। MTS की एक वैकेंसी यहाँ और दी गई है, पंद्रह हजार तीन सौ तीस salary, tenth pass, upper age limit पच्चीस साल। प्रोजेक्ट साइंटिस्ट सी एक वैकेंसी है नॉन मेडिकल की, इक्यावन हजार प्लस एच आर ए, चौबीस परसेंट ये है सैलरी, अपर एज लिमिट चालीस साल है, first class masters degree life sciences में आपके पास है तो आवेदन कर सकते हैं। रिसर्च एसोसिएट तीन वैकेंसियां हैं, सैंतालीस हजार plus H R A at the rate twenty four percent, upper age limit चालीस साल, P H D, M D, M S, M D S या इसके समकक्ष कोई योग्यता है तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। सीनियर रिसर्च फेलो पैंतीस हजार रुपये salary plus H R A, upper age limit पैंतीस साल, post graduate degree in basic science और post graduate degree in professional course and two year research experience. Project assistant बारह वैकेंसी है, इकतीस हजार सैलरी, एसेंशियल क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास होनी चाहिए लाइफ साइंसेज में।
अपर एज लिमिट तीस साल है। प्रोजेक्ट ऑफिसर एक वैकेंसी बत्तीस हज़ार सैलरी, एसेंशियल क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएशन की डिग्री किसी भी डिसिप्लिन में, पाँच साल का एक्सपीरियंस, अपर एज लिमिट तीस साल। उसके बाद project scientist B non medical की एक वैकेंसी और है, छप्पन हज़ार सैलरी, मास्टर्स डिग्री आपके पास होनी चाहिए बायोटेक्नोलॉजी में, अपर एज लिमिट है पैंतीस साल। साइंटिस्ट सी मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी एक पोस्ट छप्पन हज़ार प्लस एच आर अपर एज लिमिट चालीस साल। Post graduate degree M D M S या डी एन बी आपने कर रखा है तो आवेदन कर सकते हैं। MTS चार वैकेंसी है, दो अनरिजर्व, एक ओबीसी, एक एसटी, पंद्रह हज़ार आठ सौ सैलरी, अपर एज लिमिट पच्चीस साल, टेंथ क्लास। इसके बाद प्रोजेक्ट असिस्टेंट वन की वैकेंसियाँ यहाँ और दी गई हैं, उनतीस हज़ार पाँच सौ पैंसठ सैलरी, ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए साइंस में, मतलब बीएससी अगर आपने कर रखी है, अपर एज लिमिट तीस साल है। डाटा एंट्री ऑपरेटर एक वैकेंसी है, सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये पर मंथ आपको फिक्स सैलरी मिलेगी, अपर एज लिमिट अट्ठाईस साल, ट्वेल्थ आपने कर रखी है और उसी के साथ साथ दो साल का एक्सपीरियंस है ईडीपी वर्क का, तो इनके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। ये है वैकेंसियों की डिटेल। इसके बाद कोरिजेंडम नोटिस जारी करके कुछ वैकेंसियां और भी बढ़ा दी गई हैं। यूडीसी की एक वैकेंसी अनरिजर्व कैटेगरी से इंक्रीज की गई है, सत्रह हज़ार रुपये सैलरी मिल जाएगी। ट्वेल्थ पास कैंडिडेट इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए thirty five word per minute Hindi की, या फिर टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की डिप्रेशन इन इंग्लिश और नाइन थाउजेंड की depression in Hindi. Lab technician एक पोस्ट अनरिजर्व, अट्ठारह हज़ार सैलरी, ट्वेल्थ आपने कर रखी है बायोलॉजिकल साइंस में और दो साल का डिप्लोमा मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन का आपके पास है तो आवेदन कर सकते हैं। अपर एज लिमिट तीस साल। प्रोजेक्ट असिस्टेंट वन इकतीस हज़ार salary, graduate in life science relevant subject from a recognised university, तीस साल अपर एज लिमिट है। जे आर एफ एक वैकेंसी है, ओबीसी के पच्चीस हज़ार प्लस एच आर ए आपको मिल जाएगा, अपर एज लिमिट तीस साल है। पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री अगर आपके पास है लाइफ साइंसेज में तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं और उसी के साथ साथ नेट क्लियर होना भी आपका आवश्यक है। शेड्यूल दे दिया गया है walk in interview personal discussion का। Project scientist B non medical, project scientist C non medical, scientist C medical microbiology पंद्रह नौ दो हज़ार बीस प्रातः नौ से ग्यारह बजे के बीच में इंटरव्यू होगा। Research associate one, senior research fellow, junior research fellow सोलह नौ दो हज़ार बीस प्रातः नौ से और ग्यारह बजे के बीच में इंटरव्यू होगा। प्रोजेक्ट ऑफिसर, लैब टेक्नीशियन और प्रोजेक्ट असिस्टेंट सत्रह नौ दो हज़ार बीस प्रातः नौ से ग्यारह बजे के बीच में इंटरव्यू होगा। यूडीसी डाटा एंट्री ऑपरेटर और MTS का इंटरव्यू अट्ठारह नौ दो हज़ार बीस प्रातः नौ से और ग्यारह बजे के बीच में होगा। और जो टाइमिंग दी गई है उसी के अकॉर्डिंग आपको वहां पहुंचना होगा। उसके बाद कोई भी एंट्री किसी भी कैंडिडेट को वहां नहीं दी जाएगी और इंटरव्यू उसी दिन कंडक्ट कराया जाएगा जो डेट यहाँ दी गई है, और उसी दिन आपका रजिस्ट्रेशन होगा और डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन भी होगी।
और ये है इसका एप्लीकेशन फॉर्म जो आपको भर के लेके जाना है। और अगर आप एक से ज़्यादा पदों के लिए आवेदन करते हैं तो सभी के लिए आपको अलग-अलग एप्लीकेशन फॉर्म भर के लेके जाना होगा। वैकेंसियाँ घटाई और बढ़ाई भी जा सकती हैं। Candidate should write the name of project on the top of application. Project का नाम ये देखिए, प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग ही वैकेंसी आती। एक प्रोजेक्ट ये है, एक प्रोजेक्ट यहाँ ये दिया गया है, तो ये नाम भी आपको जरूर लिखना होगा, ध्यान रखिएगा अपनी एप्लीकेशन के ऊपर। एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा कैटेगरी के according, S C, S T, O B C, ex serviceman और डिपार्टमेंटल जो कैंडिडेट्स हैं उनको कोई टी ए डी ए आपको नहीं दिया जाएगा इंटरव्यू में शामिल होने के लिए। और कोविड से जुड़ी हुई भी काफ़ी ज़्यादा प्रिकॉशंस आपको लेने हैं। पूरी एक लिस्ट जारी कर दी गई है नोटिफिकेशन में, बिल्कुल लास्ट में आपको फेस मास्क जरूर से जरूर लगा के जाना है। Spitting in public and work places shall be punishable with fine. तो ये आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा, बाकी आप लोगों को पता ही होगा, हम सभी इनको फॉलो कर ही रहे हैं अपनी रोज़मर्रा की लाइफ में। जहाँ तक इसकी official website की बात है, ये है इसकी official website, ये देखिए ICMR NIMR की official website N I M R dot I C M R dot O R G dot in. तो यहाँ आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा। कहाँ पे नोटिफिकेशन मिलेगा? नोटिफिकेशन के सेक्शन में वैकेंसीज है, आप इस पर क्लिक कीजिए। सबसे ऊपर तो आपको अडेंडम या कोरिजेंडम जो है जारी किया गया है, जिसमें वैकेंसियाँ बढ़ाई गई हैं वो दिया गया है। और तीसरे नंबर पे walk in interview for different temporary post, यहाँ क्लिक करके आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ क्लिक करके इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मेन मेन सारी इन्फॉर्मेशन इस Recruitment से जुड़ी हुई आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करा दी गई है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।